Hello IGNOU student, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे MPSE 004 के सॉल्व असाइनमेंट्स के बारे में। सब्जेक्ट नेम है आपका आधुनिक भारत में सामाजिक एवं राजनीतिक चिंतन। हिंदी मीडियम का आपका ये असाइनमेंट है। सेशन है 2023 और 24। तो इस सेशन में जिन स्टूडेंट ने भी एमपीएस सेकेंड ईयर में अपना एडमिशन लिया हो या री रजिस्ट्रेशन किया हो, इस वीडियो को ध्यानपूर्वक जरूर देख लें। इस वीडियो में इसके कंप्लीट सॉल्यूशन को हम स्लो स्क्रॉल करते हुए चलेंगे। साथ ही साथ हमारे प्रीवियस वीडियोस में कुछ IGNOU स्टूडेंट्स के कमेंट थे, क्वेश्चंस थे, उनको भी जानने का प्रयास करेंगे कि उनके क्या उत्तर हैं। तो अगर आपका IGNOU रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो आप भी इस वीडियो में कमेंट कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम आपके सभी सवालों के जवाब देने का प्रयास करेंगे। उससे पहले आपको बता दें, एमपीएस सेकेंड ईयर के सभी असाइनमेंट्स को हिंदी मीडियम के साथ साथ इंग्लिश मीडियम में भी अपलोड किया जा चुका है, तो उनको देखने के लिए आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन को फॉलो करें। वहां आपको प्लेलिस्ट की लिंक मिल जाएगी, जहां आप सभी 20 सब्जेक्ट के असाइनमेंट्स को देख पाएंगे, तो उसे आप ज़रूर चेक कर लें। चलिए इसे अब हम देखते हैं। और ये भी बता दें, अगर आप इस पीडीएफ को परचेज़ करना चाहते हो तो उसके लिए यहाँ स्क्रीन पे आपको हमारा व्हाट्सअप नंबर दिया गया है। व्हाट्सअप पे मैसेज करके पे करके आप इस पीडीएफ को प्राप्त कर सकते हैं। अब बात करते हैं आपके प्रीवियस वीडियो में कुछ क्वेश्चंस थे उनके बारे में। तो एक स्टूडेंट्स का ये क्वेश्चन था कि हम असाइनमेंट्स को क्या केवल प्लेन शीट पे ही लिखना होता है या फिर हम कोई रूल शीट भी यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए, IGNOU की तरफ से रिकमेंड किया जा सकता है कि आप ये शीट का यूज़ करें डिफरेंट डिफरेंट कॉलेज की तरफ से, लेकिन कोई कंपलसरी नहीं होता कि आपको केवल प्लेन शीट का ही यूज़ करना है या फिर रूल शीट का ही यूज़ करना है। आप अपनी सुविधा के अनुसार आपके जो मार्केट में नियरेस्ट शॉप पे जो भी शीट अवेलेबल हो और जिस पे आप लिखने में ज़्यादा कंफर्टेबल फील कर रहे हो उसी शीट का यूज़ करें। दूसरा सवाल इसी से संबंधित आपका हो सकता है कि क्या हमें वाइट शीट यूज़ करना चाहिए या कलरफुल जो प्रैक्टिकल शीट आते हैं उनका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो देखिए, इसका सिंपल सा जवाब है, असाइनमेंट में आपको किसी प्रकार की अलग से कलाकारी की कोई ज़रूरत नहीं है। आप अपने असाइनमेंट्स को जितना सिंपल रखेंगे, नीट एंड क्लीन रखेंगे, उतने ही अच्छे आपको मार्क्स देखने को मिलेंगे। मार्क्स आपके कलरफुल शीट या एक्सपेंसिव शीट पर डिपेंड नहीं करते हैं, इसलिए नॉर्मल शीट का ही आप यूज़ करें। अगले स्टूडेंट्स का ये क्वेश्चन था कि उन्होंने अपने फर्स्ट ईयर के असाइनमेंट्स को सबमिट अभी तक नहीं किया है, तो क्या वो अपने असाइनमेंट्स को सेकेंड ईयर के साथ ही सबमिट कर सकते हैं और उसके लिए क्या कोई उन्हें फ़ाइन देना होगा? तो ये भी बता दें, जी हाँ, आप अपने फर्स्ट ईयर के असाइनमेंट्स को सेकंड ईयर के साथ ही सबमिट कर पाएंगे, इसमें कोई समस्या नहीं है। दूसरा क्वेश्चन जो उनको था फ़ाइन से लेकर, तो देखिए IGNOU में लेट फीस असाइनमेंट्स को लेकर किसी प्रकार का कोई चार्ज नहीं लगता। अगर आपसे कोई इसके लिए फ़ीस मांगता भी है तो आप उसे नहीं देंगे, बल्कि IGNOU में हायर अथॉरिटी के पास इस चीज़ की कंप्लेन करेंगे। तो I hope आपका ये डाउट भी क्लियर हो गया होगा।
एक अन्य स्टूडेंट्स का एक क्वेश्चन था कि उनके कुछ जो है एग्ज़ाम पेंडिंग रह गए हैं, तो क्या वो नेक्स्ट ईयर में इसको दे सकते हैं? तो देखिए ये पहले असाइनमेंट वाले क्वेश्चन से ही रिलेट है। तो देखिए एग्ज़ाम भी अगर आपका कोई छूट गया हो या आपकी बैक आ गई हो तो आप अपने नेक्स्ट ईयर या नेक्स्ट सेमेस्टर के एग्ज़ाम के साथ उस पेंडिंग सब्जेक्ट के एग्ज़ाम फ़ीस को भरेंगे और उसका एग्ज़ाम आप दे पाएंगे। ठीक है, I hope आपका ये डाउट भी क्लियर हो गया होगा। चलिए अब आप इस वीडियो में बने रहें, आपका कोई और क्वेश्चन हो तो ज़रूर कमेंट करें। Thanks for watching.